आज मैं आपके साथ Slits के ऊपर बॉर्डर अटैच करने का बहुत इजी सा तरीका बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने प्रिंटेड फैब्रिक ले लिया है जिसके एक साइड पर ये बॉर्डर लगा हुआ था। तो पहले मैंने इस बॉर्डर को काट के अलग कर लिया। अब इस बॉर्डर की एक किनारे पर मैंने डबल एजिंग वाली ब्लैक कलर की Lace इस तरीके से अटैच की। यहाँ पर अटैच करने के लिए आप कोई भी ऐसी Lace ले लीजिए जिसकी दोनों तरफ एजिंग हो और बीच में जालीदार pattern हो। तो मैं यहाँ पर आधा इंच चौड़ी वाली Lace ले रही हूँ। आप थोड़ी ज़्यादा चौड़ी भी ले सकते हैं, लेकिन क्योंकि मेरा Printed border पहले ही बहुत ज़्यादा चौड़ा था तो मैंने बहुत ज़्यादा चौड़ी लेसेस यहाँ पर नहीं लगाई हैं। अब इस तरीके से मैंने Lace को सीधा किया और एक टॉप स्टिच लगा दिया इसके ऊपर, ये देखिए। और अब हम इसकी दूसरी किनारी पर दूसरी Lace लगाएंगे। तो किनारे से कपड़े को मैंने फोल्ड किया और ब्लैक कलर की ही एक सिंगल एज वाली Lace को मैंने यहाँ पर अटैच कर दिया। इस ब्लैक कलर की Lace की एक किनारे पर CutWork वाला pattern किया हुआ है और दूसरी किनारे पर एक सीधी एज है। तो इस एज को हमें कपड़े के नीचे दबाना है और Lace को अच्छे से अटैच करना है बॉर्डर के नीचे, ये देखिए। तो इस तरह से बॉर्डर मैंने रेडी कर दिया है और अब हम इसको प्रेस कर लेंगे। Slits यानी चाक पर जब भी आपको design बनाना है तो पहले आपको बॉर्डर रेडी कर लेना है और बॉर्डर की चौड़ाई मेजर करने के बाद ही हम Slits की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर दो इंच से एक पॉइंट कम चौड़ा ये बॉर्डर है, ये देखिए। तो अब हमें इसकी चौड़ाई के हिसाब से Slits की कटिंग करनी है। अब Kurti की कटिंग मैंने कर ली थी और आपको मैं सिर्फ Slit वाला हिस्सा दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हिप वाला एरिया है वहाँ से मैंने बिल्कुल भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लिया। और अब हमें दो इंच से एक पॉइंट कम की दूरी पर इस तरह से निशान लगाना है, थोड़ी थोड़ी दूरी पर, ये देखिए बिल्कुल सीधा निशान लगाना है हमें चाकों के ऊपर। और अब एक स्केल की मदद से इन निशानों को आपस में जोड़ देंगे इस तरह। और यहाँ तक जोड़ने के बाद हम इस एरिया में एक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे, ये देखिए। अब हम बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा मार्जिन छोड़ के एक्स्ट्रा फैब्रिक को काट देंगे इस तरह, ये देखिए। और यहाँ से हम एक छोटा सा कट लगाएंगे। कपड़े की चारों लेयर्स मैंने एक साथ ही रख ली थी और चारों लेयर्स को मैंने एक साथ ही कट किया है। अब इस तरीके से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और क्रीज बना लेंगे। ये देखिए कपड़े को मैंने फोल्ड कर लिया है और अब हमें इसके नीचे ये तैयार बॉर्डर रखना है।
बॉर्डर को रख के हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। बहुत आसान तरीका है ये स्लिट्स के ऊपर बॉर्डर या Lace अटैच करने का, और बनने के बाद बहुत प्यारा लगता है ये। तो इस ब्लैक Lace की किनारी को दबाते हुए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है इस तरह, और Kurti के एक चाक पर मैंने ये बॉर्डर अच्छे से अटैच कर दिया है इस तरह। अब मैं आपको एक और चाक के ऊपर इस बॉर्डर को अटैच करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से मैंने साइड से चाक के कपड़े को फोल्ड कर लिया था और प्रेस करके क्रीज बना ली थी, और इस बॉर्डर को मैंने इस तरह इसके नीचे दबाते हुए सिलाई लगाई। ब्लैक Lace की किनारी को हमें इस तरीके से स्टिच कर देना है इस तरह। ये देखिए, अब बॉर्डर अटैच करने के बाद हम Kurti के फ्रंट और बैक दोनों पल्लों को एक दूसरे के ऊपर रख के फिटिंग वाली सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, और चाक वाले हिस्से के ऊपर इस तरीके से सिलाई आएगी। ये देखिए, यहाँ पर हमें मजबूती से तीन चार सिलाइयाँ लगा देनी है ताकि ये निकले ना। और यहाँ पर चाक के ऊपर बॉर्डर अच्छे से अटैच हो गया है और आप देख सकते हैं कितनी सफाई से बॉर्डर अटैच हुआ है और लगने के बाद ये कितना प्यारा लग रहा है। तो कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि चाक या Slit के ऊपर बॉर्डर अटैच करने का ये तरीका आपको कैसा लगा।
तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching. Bye bye.